आज हम बात करेंगे हिंदू धर्म की एक बेहद प्रभावशाली देवी माँ स्कंदमाता के बारे में, जिन्हें नवरात्रि के पांचवें दिन विशेष रूप से पूजा जाता है। माँ स्कंदमाता, जिन्हें भगवान कार्तिकेय की माता के रूप में जाना जाता है, उनकी छवि अत्यंत शांत और सौम्य है। इनकी उपासना से भक्तों को न केवल उनके पुत्र कार्तिकेय के आशीर्वाद की प्राप्ति होती है, बल्कि स्वयं माँ दुर्गा की कृपा भी प्राप्त होती है। स्कंदमाता की मूर्ति में आप देखेंगे कि माँ अपने एक हाथ में कमल का फूल धारण किए होती है और उनके अन्य हाथों में भी कमल के फूल होते हैं। उनका एक हाथ अभय मुद्रा में होता है, जो भक्तों को निर्भयता का वरदान देता है। माँ की गोद में बैठे छोटे बालक कार्तिकेय होते हैं, जो युद्ध के देवता है। माँ स्कंदमाता की पूजा करने के लिए भक्त जल्दी सुबह उठकर स्नान करते हैं और साफ सुथरे वस्त्र पहनकर पूजा की तैयारी करते हैं। पूजा में कमल का फूल और हल्दी चढ़ाना अत्यंत शुभ माना जाता है, क्योंकि माँ स्कंदमाता को ये अति प्रिय है। इस दिव्य स्वरूप की उपासना से साधक को न केवल मन की शांति मिलती है, बल्कि आत्मिक बल और साहस में भी वृद्धि होती है। मान्यता है कि स्कंदमाता की आराधना से सभी प्रकार के विघ्न दूर होते हैं और जीवन में सुख समृद्धि आती है। इस दिव्य स्वरूप की उपासना से साधक को न केवल मन की शांति मिलती है, बल्कि आत्मिक बल और साहस में भी वृद्धि होती है। मान्यता है कि स्कंदमाता की आराधना से सभी प्रकार के विघ्न दूर होते हैं और जीवन में सुख समृद्धि आती है। तो इस नवरात्रि जब आप माँ स्कंदमाता की आराधना करें तो पूरे हृदय से उनकी भक्ति में लीन हो जाए। माँ स्कंदमाता की कृपा से आपके जीवन में निश्चित ही नई ऊर्जा और प्रेरणा का संचार होगा। आशा है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। माँ स्कंदमाता की जय। हमें कमेंट में बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और अगर आपके पास कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछें। नवरात्रि की शुभकामनाएं। धन्यवाद।